लोग सभा के स्पीकर आदर्णिय श्री ओम बिरला जी, राज सभा के उपसभापती, श्री हरिवांश जी, मानिय साउसत्गाण, सभी बरिष्ट जनप्रतिनिदी, बिशिष्ट अतिथी, अन्य सभी महनुभाव, और मेरे प्यारे देश वाचियों, हर देश की विकास यात्रा में, कुछ पल ऐसे आते हैं, जो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं, कुछ तारीख हैं, समय के ललाट पर, तो हजार तेईस का ये दीन, ऐसा ही शुब अवसर है, देश आजहादी के 75 बर्ष होने पर, अमरित महोत्सों बना रहा है, इस अमरित महोत्सों में, भारत के लोगों ने, अपने लोकतंत्र को, संसत के इस नए भवन का उपहार दिया है, आज सुब्य ही, संसत भवन परिशर में, सर्वपंथ प्रार्षना हुई है, मैं सभी देश वासियों को, भारतिय लोकतंत्र के, इस स्वनिम ख्षन की, बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, ये सिर्फ एक भवन नहीं है, 140 करोड भारत वासियों की, आकांचाओं और सपनों का प्रतिमिम्ब है, ये विश्व को भारत के द्रड संकल्प का संदेश देता हमारे लोकतंत्र का मंदीर है, ये नया संसद्भवन योजना को यथार्थ से, नीती को निर्माण से, इच्छा शक्ती को क्रिया शक्ती से, संकल्प को सिद्धी से जोड़ने वाली एहम कड़ी साबित होगा, ये नया भवन हमारे स्वातंत्रता सेनानियों के सपनों को साकार करने का माध्यम बनेगा, ये नया भवन आत्म निर्वर भारत के सुर्यों दैका साक्षी बनेगा, ये नया भवन विच्षिज भारत के संकल्पों की सिद्धी होते हुए देखेगा, ये नया भवन नूतन और पुरातन के सह अस्तित्व का भी आदर्शा है, साथ्यों नए रास्तों पर चल कर ही नए प्रतिमान गड़े जाते हैं, पर खांगी जाते हैं,